हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको मैं ये वीडियो में बताने जा रहा हूँ कि Earthwork के बारे में थोड़ा सा बताऊँगा, क्योंकि इसके पहले जितने वीडियोस बने हैं वो सारे अभी तक टेस्ट रिलेटेड थे, टेस्ट और उसका I S code था। अभी इसमें कुछ विशेष टेस्ट के बारे में बताया नहीं है, लेकिन हाँ आगे से उसके वीडियो हैं सारे के मैं टेस्ट उसका पूरा प्रोसीजर बताऊँगा। और तब तक सोचा कि मैं क्यों ना बीच में एक Earthwork का हाईवे से रिलेटेड कुछ डालूँ, और ये भी चलता रहेगा, वो भी डालता रहूँगा। तो इसमें थोड़ा सा अलग आपको देखने को मिलेगा आज। आज का है ये सबसे बॉटम लेयर है आपका हाईवे में जो होता है Earthwork होता है, और Embankment बोलते हैं इसको। मैं इसके सारे आप, आपको आगे चल के दिखाऊँगा उसमें कैसे कौन कौन से लेयर होते हैं और कितने कितने का होता है। जनरली सब जगह अलग अलग होता है, जैसा रिक्वायरमेंट जहाँ होता है, जैसा डिज़ाइन हमें मिलता है उस तरह का वहाँ देते हैं, वहाँ बनाते हैं इंजीनियर्स। तो आइए आज हम देखते हैं Earthwork, Embankment, Subgrade और शोल्डर। इसमें क्या है, कैसे करते हैं, क्या वैल्यू होती है, जनरली क्या नॉलेज आपके पास होना चाहिए, सबसे पहले ये चीज़ है वहाँ पे। बाकी तो वहाँ आपका बताऊँगा वीडियोस में कि आगे दिखाऊँगा कैसे बन रहा है, ये आपको लाइव दिखाऊँगा। तो पहले आप नोट्स एक बार देख लें, फिर आपको इजीली आइडिया लग जाएगा कैसे है क्या। अगर आप जाएँगे साइट पे, अगर आप फ्रेशर हो, one year two year experience है, तो आप इजीली देख सकते हो, पता चल सकता है क्या चल रहा है यहाँ पे, कैसे चल रहा है। तो जो मैं आपको बताऊँगा अभी नोट्स में, ये जनरली कहीं कोई बताता नहीं है, सब लोग शॉर्टकट में बता के छोड़ देते हैं। अगर आप मेरा नोट्स देखें तो कुछ ना कुछ आपको ज़रूर अलग मिलेगा, नया मिलेगा, हर दिन कुछ ना कुछ अलग मिलेगा, ये मेरी गारंटी है। क्योंकि मैंने खुद जब साइट पे गया था, मैंने देखा था कितने लोग बताते हैं और कैसे बताते हैं। तो ये आपको हमारे नोट्स में आपको दिखेगा, और ये इतना पढ़ लोगे तो आपको कहीं भी इंटरव्यू में जाओगे तो ईजिली उसे फेस कर पाओगे आप। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Earthwork से। इसके बाद से Earthwork के बाद सब लेयर वाइज मैं डालूँगा सारे वीडियोस। तभी फिलहाल Earthwork के लिए देखा जाए साइज़ क्या होता है Embankment के लिए। सबसे Embankment का मैक्सिमम अगर आप जहाँ पे एग्रीगेट अगर सॉइल नहीं है, जहाँ पे पथरीला जगह है, कंकड़ है, या जहाँ से मिट्टी हम आ रहा है, हमारा बोरो एरिया है, तो सब जगह हंड्रेड परसेंट सॉइल नहीं मिलता है। कुछ एरिया जैसे भी हैं, जैसे कि आपको रॉक वाले एरिया हो गए, हिली एरिया हो गए, वहाँ पे हंड्रेड परसेंट आपको सॉइल नहीं मिलेगा। तो वहाँ पे maximum size seventy five M M होना चाहिए, इससे ज़्यादा बड़ा हम नहीं डाल सकते Embankment में। और Subgrade का है, Subgrade में आपको फिफ्टी पर, फिफ्टी एम एम का ये मैक्सिमम साइज है। या तो आपका two third of the layer thickness, अगर आप आपका वन फिफ्टी का डल रहा है आपका लेयर, या टू हंड्रेड का डल रहा है, तो उसमें आपका उसका टू हंड्रेड का या वन फिफ्टी का टू थर्ड कितना हुआ, आपका मैक्सिमम उतना ही डाल सकते हो।
या तो सेवेंटी फाइव एमएम होना चाहिए या थिकनेस का टू थर्ड होना चाहिए। तो ये चीज़ का ध्यान हमें हमेशा रखना है। Subgrade के लिए फिफ्टी एम एम होता है और Embankment के लिए सेवेंटी फाइव एम एम होता है, इससे ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए। एम डी डी दे, देखें आप तो इसमें Embankment के लिए जो है M D D one point five two gram per C C minimum up to three metre. Three metre अगर हमारा फील कर रहे हो आप, तब तक का जो है एम डी डी हमारा one point five two gram per C C होना चाहिए। और आप आगे बढ़ोगे above above three metre three metre से ऊपर आपका Embankment बन रहा है तो उसका हो जाता है one point six zero gram per C C. ये एम डी डी की वैल्यू है। और सब Subgrade के लिए क्या है, Subgrade के लिए one point seven five gram per C C minimum इतना होना चाहिए। और आप आगे देखेंगे फिर एमडीडी के बाद classification of soil as per I S one four nine eight आपका क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल, सॉइल के बारे में पूरा डिटेल्स आपको मिलेगा। और आप इसमें देख सकते हैं वन फोर नाइन एट में कौन कौन से सॉइल है, क्या उसकी क्लासिफिकेशन है, क्या उनके पूरे डिटेल्स आपको मिलेंगे। उसके बाद से जब आपका डंपिंग करोगे सॉइल करने के बाद आप, आपका रोलिंग होगी, रोलिंग ग्रेडर पहले करके फिर रोलिंग करेंगे ग्रे, और उसके बाद रोलिंग में क्या पैटर्न है, कैसे करते हैं, सबसे बड़ी बात ये है। कोई भी आएगा तो सबसे पहले आपका यही देखेगा कि रोलिंग का पैटर्न क्या है। कोई भी पूछेगा आपका, कोई भी आते हैं तो पूछेंगे रोलिंग कैसे कर रहे हो, कितने पास कर रहे हो। तो सबसे पहले मैं बता दूं, अगर आपका पचास मीटर का ये एक बेड बना रहे हो तो एक पास कितने कैसे होता है, एक बार यहाँ से स्टार्ट किया आपने, एक बार गए और फिर रिटर्न आए, जाने का और आने का, तब जाके आपका एक पास होता है। इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है। और साथ ही साथ में कैसे करते हैं, lower edge to upper edge हमेशा होता है, या लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में होता है। लोअर एज मतलब कैम्बर जिधर होगा आपका, लोअर टू अपर हमेशा इस ध्यान रखना है। कभी भी आप अगर रोलिंग कर रहे हो तो लोअर टू अपर होगा, ईच पास ऑफ रोलर है। इसमें देखिए क्या है कि हमेशा अगर आप एक पास कर रहे हो तो उसका नेक्स्ट आप स्टार्ट किए तो जो पुराना वाला आपने जो किए हैं उसका वन थर्ड कवर करके फिर नया आपका चलना है। पुराने कवर, पुराने वाले जो भी आपने पास किए हैं, पास मारे हैं, रोलिंग किए हैं, उस पर वन थर्ड आपका होना चाहिए उस ट्रैक का। उसके बाद स्पीड ऑफ रोलर जो है फाइव किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए किसी भी हाल में। ये फाइव किलोमीटर पर आवर ही फिक्स है, इसमें कोई चेंजिंग नहीं होनी चाहिए। आपका अगर ज़्यादा है तो आपको प्रॉब्लम होगी, कंपेक्शन कम आएगा, पूरा नहीं हो पाएगा। इसलिए हमारा ये फिक्स है कि फाइव किलोमीटर से कम चलना चाहिए स्पीड से। या तो आप कैलकुलेट कर सकते हो कि हमारा कितना डिस्टेंस रोलर चल रहा है कितने टाइम में तो आप इजीली फाइंड कर सकते हो। या तो एक और है जो कि सबको नहीं पता होता है। एक इंसान अगर नॉर्मल चाल चलता है तो पाँच से छः किलोमीटर पर आवर के हिसाब से चलता है। तो आप इजीली फाइंड कर सकते हो, आप उसके साथ साथ चलो, चलने के बाद से आपको पता चल जाए कि हाँ अगर आपसे वो तेज़ चल रहा है तो वो इजीली आपको पता चल जाएगा कि हाँ उसका स्पीड तेज़ है तो आप उसको कम करने के लिए बोल सकते हैं। बहुत जगह ये भी बोला जाता है कि अगर आप कैलकुलेट तो करोगे नहीं हमेशा, आप कैसे फाइंड करोगे कि रोलिंग तेज़ हो रहा है फाइव किलोमीटर से या कम हो रहा है। तो आप इजीली वो पैदल चल सकते हो और पता कर सकते हो। इसमें क्या है आगे? फ्रीक्वेंसी जो है रोलर का। रोलर का फ्रीक्वेंसी होता है twenty five to thirty hertz. ये किसी को जनरली नहीं पता होता है और नहीं कोई बताते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखना है। फ्रीक्वेंसी रोलर का फ्रीक्वेंसी हमेशा twenty five to thirty hertz होता है। वाइब्रेशन इसका fifteen hundred to eighteen hundred per minute. ये भी ख्याल रखना है कि वाइब्रेशन इसका जो होता है हमेशा पंद्रह से अठारह सौ पर मिनट होता है वाइब्रेशन एक मिनट में। और एम्पलीट्यूड उसका one point five to two होता है। सरफेस लेवल Subgrade का होता है plus minus twenty M M. ये आ, कहीं भी जाइए Subgrade में तो आपको plus minus twenty M M आपका हो सकता है। उससे ज़्यादा हुआ तो भी प्रॉब्लम है लेवल में, फिर इसको सही करना पड़ता है। अगर कम हो गया तो उसमें से और डाल करके मिट्टी वहाँ पे सही करना होता है Subgrade के लिए। अगर ज़्यादा हो गया तो फिर इसको क्लाइंट वाले उसको मानेंगे नहीं, या जो भी आपके कंसल्टेंट है। और फिर कंपेक्शन जो है उसका 95 टू 97 परसेंट होना चाहिए मिनिमम। बहुत जगह एग्रीमेंट एग्रीमेंट में लिखा होता है कि नहीं, हमें 98 परसेंट चाहिए, तो आपको 98 परसेंट करके देना होता है। बहुत जगह हंड्रेड होता है कि हंड्रेड रेलवे वाले कई जगह मैंने देखा है बोलते हैं कि हंड्रेड परसेंट कंपेक्शन चाहिए, तो उनको चाहिए होता है। तो ये चीज़ है सब जगह अलग अलग, ये तो एग्रीमेंट में देख लिखा हुआ होता है, लेकिन जनरली जो हमारा मोर्थ वगैरह होता है इसमें ये है कि 95 टू 97 परसेंट होना चाहिए Subgrade में, वो चलेगा। तो दोस्तों ये हमारा earthwork का है और नेक्स्ट जो आगे वीडियो आपको बनेगा वो एक और डालूँगा अभी लैब से रिलेटेड और I S code वगैरह उसका। तो फ्रेंड आज का आज का यही वीडियो है, इसमें अभी Embankment के लिए है। नेक्स्ट आपका वीडियो डलता रहेगा, आप हमेशा देखें इसको, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, या कमेंट में कोई प्रॉब्लम हो, कोई इशू आ रहा है, कोई प्रॉब्लम हो तो आप बताएँ, ताकि इसको अगले वीडियो में मैं इजीली इम्प्रूव करके और डालूँ ताकि आपको इजीली समझ आए। Thank you.